नमस्कार, अपना प्रदेश उत्तर प्रदेश Uttarakhand देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा मोहन पांडे। बुलेटिन की शुरुआत करते हुए सबसे पहले आपको बता देते हैं कि बीजेपी के तीन दिवसीय प्रशिक्षण शिविर का आज समापन हुआ है। कार्यक्रम में शामिल होने के लिए सीएम योगी आदित्यनाथ खुद चित्रकूट पहुंचे। इससे पहले सीएम योगी ने सीधे कांच मंदिर तुलसी पीठ पहुंचकर पद्म विभूषण जगत गुरु रामभद्राचार्य से मुलाकात करी है, जहां पर उन्होंने जगत गुरु रामभद्राचार्य दिव्यांग विश्वविद्यालय को राजकीय मान्यता देने की कोशिश का आश्वासन भी दिया। इस दौरान सीएम योगी आदित्यनाथ ने तमाम लोगों को संबोधित करते हुए कहा कि हमें एकजुट होकर नींव पर काम करने की जरूरत है और उन तमाम वंचितों शोषितों तक पहुंचने की जरूरत है जिनको हमारी जरूरत है।
दिवसीय जो प्रशिक्षण शिविर था ये बहुत ही महत्वपूर्ण था। सभी कैबिनेट मंत्री, सभी पार्टी के वरिष्ठ पदाधिकारी, वरिष्ठ नेता, सभी जिले के प्रभारी यहाँ पर मौजूद थे और करीब चौदह सत्रों में ये जो प्रशिक्षण चला है और हर विषयों को कहीं ना कहीं उसको स्पर्श किया गया है, चाहे वो आर्थिक हो, चाहे कृषि से संबंधित हो, चाहे सामाजिक हो, चाहे राजनीतिक हो, चाहे मोदी जी के जो लोकप्रिय जो योजनाएं हैं उसको क्रियान्वयन के लिए हो, तो सभी विषयों को हमारे एक एक जो वक्ताओं ने माने हम सबको इस प्रशिक्षण में उनका उद्बोधन प्राप्त हुआ है।
हाँ, तीन दिवसीय प्रशिक्षण शिविर भगवान कामतानाथ स्वामी जी की कृपा छाया में आज संपन्न हो गया है। बहुत सफल, बहुत शानदार रहा है। संगठन की दृष्टि से, पार्टी के और अधिक मजबूती की दृष्टि से, दो हज़ार चौबीस की दृष्टि से, गरीब कल्याण की जो योजनाएं हैं उनकी दृष्टि से।
उत्तर प्रदेश में राजस्व लेखपाल भर्ती परीक्षा में पेपर लीक का मामला सामने आया है। समाजवादी पार्टी ने ट्वीट करके इसकी जानकारी दी। ट्वीट में लिखा गया कि प्रयागराज में यूपी लेखपाल परीक्षा का पेपर लीक हुआ, योगी सरकार हर बार की तरह नाकाम हुई। वहीं कानपुर शहर के कई केंद्रों पर लेखपाल परीक्षा के दौरान कड़ी सुरक्षा के बावजूद छात्र इलेक्ट्रॉनिक गैजेट से नकल करते पकड़े गए हैं। आपको बता दें कि प्रदेश के बारह मंडलों में होने वाली इस परीक्षा में कोई गड़बड़ी न फैल सके और पेपर लीक गैंग पर नजर रखने के लिए यूपी एस टी एफ भी अलर्ट मोड पर थी। तो वहीं प्रयागराज पुलिस ने लेखपाल भर्ती परीक्षा में पेपर लीक के आरोपों से इनकार किया है। हालांकि मामले की जांच के आदेश भी दिए गए हैं। ए डी जी एस टी एफ अमिताभ यश ने बताया कि लेखपाल परीक्षा में नकल कराने वाले इक्कीस लोगों को अरेस्ट किया गया है। एस टी एफ ने नरेंद्र कुमार पटेल गैंग लीडर को गिरफ्तार किया और प्रयागराज से विजयकांत पटेल को गिरफ्तार किया गया है। बताया जा रहा है कि विजयकांत पटेल नकल माफिया पटेल गैंग का सदस्य था। आपको ये भी बता दें कि न सिर्फ प्रयागराज, न सिर्फ अन्य क्षेत्र बल्कि बाराबंकी, फतेहपुर समेत कई अन्य क्षेत्र और जिले हैं जहां पर इसी प्रकरण के संबंध में लगातार छापेमार कार्रवाई चल रही है और गिरफ्तारियां भी हो रही हैं।
बारह जनपदों में पाँच सौ एक केंद्रों पर परीक्षा का आयोजन हो रहा था। इसमें एस टी एफ को पूर्व से ही जानकारी मिली थी अभिसूचना संकलन के दौरान कि कुछ गैंग्स सॉल्वर्स का इस्तेमाल करके परीक्षा की शुचिता को भंग करेंगे और कुछ गैंग्स सॉल्वर सॉल्वर्स के माध्यम से ब्लूटूथ डिवाइस आदि के का इस्तेमाल करके अभ्यर्थियों को अनुचित नकल कराने का प्रयास करेंगे। इस प्रकार के गैंग्स की गिरफ्तारी हुई है। कुल इक्कीस व्यक्ति पूरे Uttar Pradesh में विभिन्न स्थानों से गिरफ्तार हुए हैं।
तो वहीं आपको बता दें कि लेखपाल पेपर लीक मामले को लेकर विपक्ष भी हमलावर है। कांग्रेस नेता दीपक सिंह का बयान सामने आया। उन्होंने कहा कि यूपी की भाजपा सरकार वीक है, आज एक और पेपर लीक है। साथ ही सरकार पर तंज कसते हुए कहा कि हर बार की तरह एक बार फिर लेखपाल भर्ती परीक्षा का पेपर सफलतापूर्वक लीक हो गया। Uttar Pradesh में अब तक एक दर्जन पेपर लीक कराने की अपार सफलता के लिए धन्यवाद।
आज एक और पेपर लीक होने से स्पष्ट हो गया है कि यूपी की सरकार वीक है, इसलिए आज एक और पेपर लीक है। रोज पेपर लीक, पहले एक डायलॉग था तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख, अब Uttar Pradesh की भाजपा सरकार में हो गया है पेपर लीक पर पेपर लीक, पेपर लीक पर पेपर लीक। आज इस तरह से लेखपाल भर्ती का पेपर लीक हुआ है, निश्चित रूप से समझ में आता है कि साजिश है।
तो वहीं सहारनपुर में सहारनपुर के देवबंद में माफ कीजिएगा यूपी एन आई ए की छापेमार कार्रवाई लगातार जारी रही। आज सुबह एक बार फिर से एन आई ए की टीम देवबंद पहुंची थी और युवक फारूक को हिरासत में लिया गया था। I S I S से उसके तार जुड़े हुए बताए जा रहे थे। इस बात की सूचना पर ही कार्रवाई अमल में लाई गई थी। पकड़ा गया युवक देवबंद के एक मदरसे का छात्र बताया जा रहा है। वो कर्नाटक का रहने वाला है। ताजा जानकारी के हिसाब से आठ घंटे की लंबी पूछताछ के बाद एन आई ए की टीम ने फारूक को छोड़ दिया है। हालांकि वो अपने साथ फारूक का मोबाइल और जो अन्य डॉक्यूमेंट्स थे उसको जरूर ले गए। फारूक को दारुल उलूम के पदाधिकारियों की सुपुर्दगी में सौंपा गया है। फारूक दारुल उलूम देवबंद का छात्र है। आपको बता दें यूपी ए टी एस और एन आई ए की संयुक्त छापेमार कार्रवाई में आज सुबह चार बजे फारूक को हिरासत में लिया गया था। वहीं देश में संयुक्त किसान मोर्चा के आह्वान पर प्रदर्शनों का आगाज हो चुका है। अब किसान आंदोलनकारी मूड में आ चुके हैं। पंद्रह सूत्रीय मांगों को लेकर किसानों का सड़कों पर प्रदर्शन जारी है। मुजफ्फरनगर जिले में दस पॉइंट्स पर बी के यू का धरना प्रदर्शन हुआ। प्रदर्शन में किसान नेता राकेश टिकैत शामिल हुए, मौजूद रहे धरना स्थल पर। इस दौरान एम एस पी कानून और अग्निवीर योजना को लेकर प्रदर्शन हुआ है।
ये ज्ञापन देने का प्रोग्राम आज सब जगह है। रास्ते जाम का था पहले, आज वो नहीं करा। तीज के उससे कुछ पेपर है, मौसम भी कुछ ऐसे ही है। देखो, मुद्दे बहुत हैं जो भारत सरकार ने वादा किया। जब दिल्ली में तेरह महीने का आंदोलन चला, उससे भारत सरकार पीछे हटी।
तो वहीं आपको बता दूं कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने अपने कार्यकाल को जो सौ दिन है वो पूरे कर चुकी है, शतक लगा चुकी है। इन सौ दिनों के कार्यकाल में हुए कार्यों की उपलब्धियों को बताने के लिए संत कबीरनगर जिले के कलेक्टर सभागार में प्रेस वार्ता का आयोजन हुआ। कार्यक्रम की मुख्य अतिथि रही जिले के प्रभारी मंत्री विजय लक्ष्मी गौतम। जैसे ही उन्होंने अपने सरकार की उपलब्धियों का बखान करना शुरू किया, बत्ती गुल हो गई। ऐसा एक बार नहीं हुआ बल्कि बार बार होता रहा है। बत्ती गुल होती रही और मंत्री साहिबा अपने सरकार की उपलब्धियां मोबाइल के टॉर्च के सहारे गिनाती रही। जैसे तैसे उन्होंने सौ दिनों के कार्यकाल में हुए कार्यों का बखान किया। आप भी सुनिए।
अरे बिजली ट्रिप करके कभी आती जाती रहती होगी। बिजली तो अब कभी वी I P पूरा हमारा Uttar Pradesh पचहत्तर जिला हो गया है।
आपके आपके कार्यक्रम में बिजली चल जाती बहुत बड़ी बात है।
अरे पिछले कुछ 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 सालों पहले चले जाइए, लोगों के शासन थे, दो चार जिले ही वी I P थे जहां लोग चलते थे तो वहां बिजली चौबीसों घंटे रहती थी और बाकी पूरा Uttar Pradesh अंधेरा में रहता था। हम तो विधानसभा के माध्यम से कहे थे कि एक शक्तिमान का सीरियल आया करता था और उसमें जो है एक किलविश पात्र हुआ करता था और वो किलविश कहता था अंधेरा कायम हो, तो अंधेरा कायम था। ऐसा शासन चल रहा था और कुछ जनपद में ही बिजली, आज पचहत्तर के पचहत्तर जिलों में बराबर बिजली दी जा रही है और सारे हमारे पचहत्तर जिले वी I P जिले बनाए गए हैं।
तो सरकार बनाए, सरकार जो है बिजली महोत्सव मना रही है, पावर कॉरपोरेशन का शिलान्यास भी हो रहा है, उद्घाटन भी हो रहा है। दूसरी तरफ मंत्री साहिबा बिजली गुल, मोबाइल के टॉर्च में सौ दिनों का जो बखान है वो कर रही हैं। यहाँ पर वक्त छोटे से ब्रेक का है। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के छोटे भाई प्रहलाद मोदी राशन डीलर हैं। वो गुजरात राशन डीलर एसोसिएशन के अध्यक्ष हैं और देश के राशन डीलर एसोसिएशन के उपाध्यक्ष हैं। भले ही उनके बड़े भाई नरेंद्र मोदी देश के प्रधानमंत्री हों, लेकिन उनकी अपने बड़े भाई नरेंद्र मोदी से गुजरात में मुख्यमंत्री रहते हुए भी सिर्फ चौदह साल में तीन बार मुलाकात हुई है। गाजियाबाद पहुंचने पर उन्होंने बताया कि राशन डीलर के कमीशन को लेकर वो अपने भाई से नाराज नहीं है, लेकिन उनकी सरकार ने जो नियम बनाए वो उनके खिलाफ जरूर हैं, क्योंकि राशन डीलर को जो कमीशन दिया जा रहा है वो नाकाफी है। लगातार मांग करने के बावजूद राशन डीलर की तरफ कोई ध्यान नहीं दिया जा रहा है, इसलिए मजबूरन दो अगस्त को राशन डीलर जंतर मंतर पर पहुंचकर अपनी कुछ मांगों को लेकर प्रदर्शन करेंगे और वो खुद भी उन तमाम राशन डीलर्स के साथ मौजूद रहेंगे।
बार बार बोल रहे हैं कि परिवारवाद से दूर रहो। उसकी पहली चरण उनकी ये है कि मैं माँ को मिलने को जाऊंगा तो भी मेरा परिवार दिखाई नहीं देगा। ये सोच के साथ आगे बढ़ रहे हैं और हम उनको अनुमोदन देते हैं। हम कभी आग्रह नहीं करते कि भाई आया है तो मैं भी खड़ा रहूं। हम परिवारवाद में मानते नहीं हैं और परिवार में परिवारवाद में मानते नहीं, इसलिए तो दो अक्टूबर को जंतर मंतर पर हम राशन दुकानदार प्रदर्शन करने वाले हैं।
जहां एक ओर कांवड़ यात्रियों के लिए प्रशासन ने पुख्ता इंतजामात किए, तो वहीं दूसरी ओर कांवड़ यात्रा की वजह से उत्तर प्रदेश के यात्रियों को काफी मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है, क्योंकि कई जिलों का रूट डाइवर्ट कर दिया गया है ताकि कांवड़ यात्रियों को किसी तरह की परेशानी ना हो। लेकिन बस यात्रियों को अपने मंजिल तक पहुंचने के लिए मजबूरन दोगुने दाम ट्रेन से सफर करना पड़ रहा है, दोगुने दाम चुकाने पड़ रहे हैं, क्योंकि वो जहां चाहते हैं वहां के लिए बस अभी बंद है। ये खास रिपोर्ट देखिए।
की वजह से परिवहन निगम की बसों की व्यवस्था बेहाल हो गई है। यात्रियों को गंतव्य तक जाने के लिए समय से ना तो बस मिल रही है और ना ही सही जानकारी। उन्हें बस के लिए घंटों तक परेशान होना पड़ रहा है। हद तो यह है कि जाना चाहते हैं जहां वहां के लिए बसें नहीं जा रही हैं, लेकिन कोई बताने वाला नहीं है कि बस आएगी भी या नहीं। ऐसे ही एक बुजुर्ग यात्री पसीने से तरबतर हो हमसे पूछने लगे कि क्या लखीमपुर के लिए बस जाएगी। इससे आप हालात का अंदाजा लगा सकते हैं। आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश में बीस बस डिपो कांवड़ यात्रा के कारण बंद है, जहां दो हज़ार के करीब बसें खड़ी हैं। लखनऊ के कैसरबाग बस स्टेशन पर सभी बसें खाली खड़ी हैं। जो बसें जाना भी चाह रही तो यात्री नहीं मिल रहे। खासतौर पर देहरादून, हरिद्वार, ऋषिकेश के यात्रियों को काफी मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है, क्योंकि यहां के लिए बसें बंद। लेकिन अधिकारी के मुताबिक बसों का संचालन कांवड़ यात्रा के बाद सुचारू रूप से शुरू हो जाएगा। आठ अगस्त को आखिरी सोमवार है, उसके बाद यात्रियों को होने वाली दिक्कतें खत्म हो जाएंगी।
Uttar Pradesh में कांवड़ यात्रा की वजह से यात्रियों को परेशानी हो रही है, जो कि रोडवेज का सहारा लेते हैं। ऐसे में ही देहरादून जाने वाले एक यात्री हैं हमारे साथ। सर, आपका क्या नाम है,
अमित शर्मा मेरा नाम है और मेरे को मुझे मुजफ्फरनगर देहरादून जाना है और लेकिन बड़ी दिक्कत आ रही है क्योंकि कल आते हुए बड़ी दिक्कत हुई।
कहाँ जाना है?
मुरादाबाद के लिए कोई बस नहीं थी, मुरादाबाद से पहले अगवानपुर से सब बसें वापस कर दी थी, तो ऐसे में मुझे ट्रेन से आना पड़ा बगैर रिजर्वेशन के। फिर मैं जनरल टिकट लिया, बड़ी दिक्कत हुई आने में।
तो ऐसे में तो अभी कहा जा रहा है कि आठ अगस्त तक ये दिक्कतें आएंगी।
हाँ, ये कांवड़ का तो ख़त्म हो गया, लेकिन उसके बाद भी कांवड़ चलती थी इधर मुरादाबाद वाले रूट पर, तो उसमें दिक्कत ही दिक्कत ही चल रही है, बिल्कुल कोई रास्ता है नहीं।
तो आप आ, सुन सकते हैं, ये देहरादून के लिए सफ़र करने के लिए आए थे, लेकिन इनका साफ तौर पे कहना है कि बहुत सारी दिक्कतें आ रही हैं, हम देहरादून के लिए खड़े हैं, लेकिन मजबूरन हमें ट्रेन का सहारा लेना पड़ेगा। क्या सर यात्री इस समय मिल रहे हैं कांवड़ यात्रा की वजह से?
चालीस मिनट हो गई गाड़ी लगे को, दो सवारी बैठी हैं,
मतलब यात्री नहीं मिल रहे हैं।
बिल्कुल नहीं मिल रहा।
परिवहन निगम की ओर से बारह हजार से अधिक बसें चलती हैं, जिससे हर रोज तकरीबन नब्बे लाख लोग सफर करते हैं। ऐसे में कांवड़ यात्रा की वजह से जो बसें रद्द हुई हैं, इससे परिवहन विभाग के राजस्व को भी काफी नुकसान हो सकता है।
कैमरामैन राजेश के साथ मैं जया सिंह, जनता टीवी, लखनऊ।
तो चलिए खबरों में आगे बढ़ते हैं, बात Uttarakhand की कर लेते हैं। सूबे के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी और भाजपा प्रदेश अध्यक्ष महेंद्र भट्ट आज बारह बजे डोईवाला पहुंचे थे। वित्त, शहरी विकास और संसदीय कार्य मंत्री प्रेमचंद अग्रवाल के पिता स्वर्गीय श्री मांगेराम अग्रवाल की पुण्यतिथि पर श्रद्धांजलि सभा में उन्होंने शिरकत करी और इस दौरान उनकी मूर्ति का अनावरण भी किया गया।
नहीं, हम सबको उनके बताए हुए मार्गों पर चलना चाहिए। और आज चाहे हमारे केंद्र की सरकार है जो माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में अपने आठ साल का कालखंड पूरा कर रही है, उसने जिस प्रकार से गरीब कल्याण के लिए अनेकों अनेक योजनाएं चलाई चलाई हैं, जिससे गरीबों के जीवन में आमूलचूल परिवर्तन हुआ है, एक नया उनके जीवन में सवेरा आया है। उसी का अनुसरण करते हुए हम, क्योंकि मांगेराम जी की आज पुण्यतिथि है।
तो चलिए फटाफट अंदाज में पांच मिनट पच्चीस अहम जिलों का रुख करेंगे। नोएडा में सेक्टर पैंतालीस के एन आर आई सोसाइटी में लगी भीषण आग, प्लेट में रखा सारा सामान जलकर हुआ खाक, आग से नहीं हुई कोई जनहानि। भदोही के ऊंच थाना क्षेत्र में दर्शनार्थियों से भरी कार और ट्रक में हुई टक्कर, हादसे में एक की मौत, दो गंभीर तौर पर घायल। अलीगढ़ के लोधा थाना क्षेत्र में युवक की छत पर टहलने के दौरान हाईटेंशन लाइन की चपेट में आने से हुई मौत, सूचना पर पहुंची पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेजा। अमेठी के जामू थाना क्षेत्र में विस्फोट होने से दो मंजिला मकान हुआ धराशायी, हादसे में एक युवक गंभीर तौर पर घायल, सूचना पर पहुंची पुलिस जांच में जुटी। मुजफ्फरनगर के चरथावल थाना क्षेत्र में लगातार हो रही बारिश के कारण एक गरीब के मकान की छत अचानक भरभराकर गिर गई। पीड़ित परिवार उच्च अधिकारियों से आर्थिक सहायता की गुहार लगा रहा है। गाजीपुर में युवक का गला रेत कर हुई हत्या, अलीनगर गांव में पुलिस को मिली आ, को मिला शव, पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेजा। औरैया के फफूंद थाना क्षेत्र में पुलिस को मिली बड़ी सफलता, मुखबिर की सूचना पर कार्रवाई करते हुए पांच लाख के चरस के साथ अभियुक्त को किया गिरफ्तार। सिद्धार्थनगर जिले में प्रदेश सरकार के कैबिनेट मंत्री डॉक्टर संजय निषाद पहुंचे। मंत्री संजय निषाद ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए प्रदेश और केंद्र सरकार की तारीफ करी। उन्होंने कहा कि प्रदेश और केंद्र सरकार की वजह से तेजी से हो रहा है विकास। अलीगढ़ के छर्रा अड्डा रेलवे लाइन पर ट्रेन की चपेट में आने से एक व्यक्ति की हुई दर्दनाक मौत, घटना पर पहुंची रेलवे पुलिस और मामले की जांच में जुटी। सहारनपुर के मनिहारन थाना क्षेत्र में शराब पीकर हुड़दंग करने वाले करीबन दस लोगों को पुलिस ने किया गिरफ्तार। एस एच ओ ने बताया आरोपी शराब पीकर लोगों को करते थे परेशान। अमरोहा के हसनपुर कोतवाली क्षेत्र में एक युवक ने पत्नी के उत्पीड़न से परेशान होकर की आत्महत्या। युवक ने वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर किया वायरल। सूचना पर पहुंची पुलिस ने मृतक के शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेजा। बिजनौर में पुलिस और बदमाशों के बीच में मुठभेड़, फायरिंग में बदमाश के पैर में लगी गोली। पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार करते हुए इलाज के लिए अस्पताल में कराया भर्ती। आरोपी के पास से चोरी की कार भी बरामद। अमेठी कोतवाली क्षेत्र में दबंगों के बीच में सड़क पर बाइक सवार युवक को लाठी डंडों से पीटा, वहीं पिटाई का वीडियो सोशल मीडिया पर हो रहा है वायरल। बाराबंकी जिले के टिकैतनगर कोतवाली क्षेत्र में तीन बच्चों के सरयू में डूबने से हुई मौत। घटना की सूचना पर पहुंची पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजा।
इटावा के एकदुल नेशनल हाईवे पर ट्रक ने ऑटो को मारी टक्कर। ऑटो में सवार आठ लोगों में से तीन की हुई मौत। घटना पर पहुंची पुलिस ने शवों को कब्जे में लेकर घायलों को अस्पताल में भर्ती कराया। इटावा में लगातार बारिश से मैनपुरी अंडरब्रिज में भरे पानी में फंसी कार। अंडरब्रिज पर पानी भरने से आसपास की जगहों पर भरा पानी, लोगों को करना पड़ रहा है दिक्कतों का सामना। बिजनौर नूरपुर थाना क्षेत्र में एक घर में हुई चोरी। लाखों रुपए के जेवरात लेकर चोर हुए रफू चक्कर। घटना की सूचना पर पहुंची पुलिस ने फॉरेंसिक टीम की जांच शुरू करवाई। देवरिया के प्राथमिक विद्यालय में छात्र जहरीला पानी पीने को मजबूर। जहरीला पानी पीने से छात्र हो रहे हैं बीमार। प्रशासन इस ओर नहीं दे रहा है ध्यान। मथुरा के वृंदावन स्थित बांके बिहारी मंदिर में आज सावन के महीने के दौरान हरियाली तीज का उत्सव बड़े ही हर्षोल्लास के साथ मनाया गया। बांके बिहारी को सोने से निर्मित हिंडोले में झुलाया गया। हरदोई के पिहानी कस्बे में बेटे ने पिता की चाकू मारकर कर दी हत्या। पारिवारिक विवाद को लेकर हुआ था झगड़ा। सूचना पर पहुंची पुलिस ने एफ I R दर्ज करते हुए आरोपी की जांच शुरू करी। कानपुर पैर फिसल जाने से नाले में गिरे युवक का गोताखोरों ने पंद्रह घंटे बाद निकाला शव। परिजनों का रो रो कर हुआ बुरा हाल। स्थानीय पुलिस मौके पर रही मौजूद। बिजनौर के मंडावली हरिद्वार मार्ग पर कार और बस की हुई जोरदार टक्कर। कार में सवार चार लोगों की हुई दर्दनाक मौत। सूचना पर पहुंची पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेजा। गाजीपुर के भंवरकोल थाना क्षेत्र में चारपाई पर सो रही मासूम के ऊपर बरगद के पेड़ की डाल गिरने से हुई मौत। सूचना पर पहुंची पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेजा। आगरा के पुराने शहर में चूहों के आतंक, पांच मकानों के गिरने का खतरा बना हुआ है। दीवारों और छत के जोड़ में दरार के कारण मकान धराशायी होने की आशंका। गोरखपुर के गीड़ा में देर रात लगी प्लाई की फैक्ट्री में लग गई आग। फायर कर्मियों ने फैक्ट्री में काम कर रहे मजदूरों को सुरक्षित बाहर निकाला। दो घंटे की कड़ी मशक्कत के बाद आग पर पाया गया काबू।